हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपके अपने चैनल maths se dosti में। दोस्तों आज का हमारा सेशन percentage यानी प्रतिशत पे होने जा रहा है। दोस्तों जो भी हम लोग क्वेश्चन करने जा रहे हैं ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, GROUP D, SSC, BANK, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग करेंगे। दोस्तों जो भी हम लोग क्वेश्चन करेंगे वो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। तो दोस्तों स्किप मत कीजिएगा video को, ठीक है, हर क्वेश्चन देखिएगा क्योंकि हर क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, video को स्टार्ट करने पर से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और video को लाइक करें। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, एक छात्र एक संख्या को पाँच बटा तीन के बदले तीन बटा पाँच से गुना करता है तो उसकी गणना में कितने प्रतिशत की त्रुटि होगी? तो पहला ऑप्शन है चौवालीस परसेंट, दूसरा चौंतीस परसेंट, तीसरा चौवन परसेंट और डी चौंसठ परसेंट। तो इसको करेंगे कैसे दोस्तों? तो आपको कुछ नहीं करना है। जो सबसे पहला काम है, जो फ्रैक्शन को हमें होल नंबर में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है, यानी पूर्ण नंबर में हम लोग कन्वर्ट करेंगे। तो हम लोग देख रहे हैं कि जो हमारा रियल नंबर है वो कितना है, वास्तविक संख्या किससे गुना करना था, पाँच बटा तीन से गुना करना था, लेकिन करते हैं किससे हैं, तीन बटा पाँच से गुना करते हैं। तो आपको करना होगा इसको पूर्ण पूर्ण अंक में कन्वर्ट। तो ये हमारा रियल नंबर है, रियल नंबर कितना है, पाँच बटा तीन है, और जो हमारा फेक नंबर है वो कौन सा है, तो तीन बटा पाँच है। यहाँ तक समझ गए, तीन बटा पाँच। इसको करना हो होल नंबर में कन्वर्ट, ठीक है। तो तीन और पाँच का एलसीएम लीजिए तो पंद्रह होता है, तो पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो पंद्रह से हम लोग यहाँ मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, तो तीन पच्चीस पंद्रह, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, और पाँच तिया पंद्रह, ये कितना हो जाएगा हमारा नौ हो जाएगा। यानी दोस्तों कितना का डिफरेंस है, सोलह का डिफरेंस है ना। अब हमें निकालना है कि त्रुटि कितना का हो रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, डिफरेंस कितना का सोलह का है, बटा में क्या कीजिए, रियल नंबर कितना है पच्चीस है, सोलह बटा पच्चीस और गुना में सौ, तो पच्चीस से पच्चीस चौको सौ, सोलह चौको कितना होगा चौंसठ होगा, यानी कितना परसेंट का त्रुटि हो रहा है, तो चौंसठ परसेंट का त्रुटि हो रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। उम्मीद करते हैं कि कठिनाई इसमें नहीं होगा समझने में, किस प्रकार सॉल्व करना है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर टू इस प्रकार है, किसी संख्या के सिक्सटी परसेंट में से साठ घटाने पर परिणाम साठ आता है तो वह संख्या क्या है ये निकालना है हमें। तो आपको कुछ नहीं करना होगा, संख्या को x मान लीजिए, ठीक है। तो अब क्या कैसे कर सकते हैं हम लोग, तो साठ परसेंट में से साठ घटाना है, तो सिक्सटी परसेंट किसका, x का, और माइनस में सिक्सटी, ठीक है, और परिणाम कितना आता है हमारा साठ आता है, तो इक्वल टू सिक्सटी। बस इतना ही करना है आपको। तो sixty percent x, sixty percent x बराबर कितना हो जाएगा हमारा एक सौ बीस हो जाएगा, ये माइनस उधर जाकर प्लस में हो जाएगा तो एक सौ बीस हो गया। अब हमें संख्या, संख्या क्या होता है हंड्रेड परसेंट होता है, तो सौ परसेंट निकालना है, ठीक है, तो हंड्रेड परसेंट निकालना है, तो एक सौ बीस बटा में साठ गुना में सौ कर देना है। तो साठ से कटा एक सौ बीस दो बार में, तो हमारा संख्या कितना आ जाएगा, एक्स का वैल्यू दो सौ आ जाएगा। यानी कौन सा ऑप्शन है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हुआ। तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। जब भी दिखे आपको तो आप सॉल्व कर सकते हैं आसानी से। दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड इस प्रकार है। एक शहर की जनसंख्या आठ हज़ार थी, एक वर्ष में पुरुष की संख्या दस परसेंट तथा महिलाओं की संख्या आठ परसेंट बढ़ जाती है, लेकिन कुल जनसंख्या नौ परसेंट बढ़ती है। तो शहर में पुरुषों की संख्या क्या थी, यह हमें निकालना है। तो इस क्वेश्चन को दोस्तों हम लोग एलिगेशन मेथड सॉल्व करेंगे। तो एलिगेशन मेथड लिखाएंगे कैसे, देखिए मेल दस परसेंट बढ़ रहा है और महिलाएं यानी फीमेल आठ परसेंट बढ़ रहा है, ओवरऑल कितना परसेंट बढ़ रहा है, नौ परसेंट बढ़ रहा है। तो आसानी से हम लोग इसको हम लोग एलिगेशन मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ मेल लिख लेंगे, यहाँ फीमेल लिख लेंगे और यहाँ बीच में ओवरऑल, ठीक है। तो आठ कितना परसेंट बढ़ रहा है, नौ परसेंट ओवरऑल बढ़ रहा है, और मेल कितना परसेंट बढ़ रहा है, तो मेल आठ परसेंट बढ़ रहा है। फीमेल कितना बढ़ रहा है, तो फीमेल बढ़ रहा है दोस्तों नौ, कितना फीमेल बढ़ रहा है, महिलाओं की संख्या आठ परसेंट बढ़ रही है और मेल दस परसेंट बढ़ रहा है। यहाँ मेल कितना हो जाएगा हमारा, दस हो जाएगा, ठीक है। अब आपको एलिगेशन मेथड लगा देना है। तो हम लोग जानते हैं कैसे लगता है, बड़ा में से छोटा घटाना है, दस में से नौ घटा वन आ गया, नौ में से आठ घटा कितना आ गया, वन आ गया, यानी वन रेशो वन आ गया। ये हमारा क्या शो कर रहा है, जो पॉपुलेशन है उसका हमारा रेशो शो करना है। मेल भी वन यूनिट है, फीमेल भी कितना है, वन यूनिट है। तो टोटल कितना हो गया हमारा, दो यूनिट हो गया, और दो यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है हमारा, आठ हज़ार दिया हुआ है। तो हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पुरुषों की संख्या। तो पुरुष का कितना है हमारा वन यूनिट, यानी वन यूनिट का वैल्यू निकालना है। तो आठ हज़ार बटा दो यानी कितना आ जाएगा हमारा, चार हज़ार हमारा आंसर हो गया। तो कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हुआ, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा। करना क्या था, मेल दस परसेंट, फीमेल आठ परसेंट, ओवरऑल कितना नाइन परसेंट। तो एलिगेशन मेथड लगा दीजिए तो वन यूनिट रेशो वन आ गया, यानी टू यूनिट टू यूनिट का वैल्यू कितना है आठ हज़ार, तो वन यूनिट कितना आ गया हमारा चार हज़ार के बराबर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपको समझ में आ गया होगा ऐसा उम्मीद करते हैं। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन इस प्रकार है, किसी संख्या का अठारह परसेंट पचहत्तर परसेंट के बारह परसेंट के बराबर होगा, ठीक है। तो कोई संख्या है तो मान लेते हैं कि संख्या हमारा क्या है, एक्स है। तो एक्स का अठारह परसेंट किसके बराबर है, तो पचहत्तर के बारह परसेंट के बराबर है, तो पचहत्तर के बारह परसेंट के बराबर है, ठीक है। तो बारह परसेंट लिख दिए, ठीक है। तो परसेंट से परसेंट कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बारह परसेंट है यानी बारह परसेंट सौ तो नीचे रहेगा नहीं, तो परसेंट से परसेंट कैंसिल आउट हो जाएगा। एक्स का वैल्यू कितना आ गया दोस्तों, तो एक्स बराबर हो गया पचहत्तर गुने बारह और बटा में अठारह, तो छः से कैंसिल आउट कीजिए, छः ती अठारह और छः दूनी बारह, फिर तीन से कैंसिल आउट होगा, तीन का तीन, तीन दूनी छः और तीन पचे पंद्रह, तो हमारा एक्स का वैल्यू कितना आ गया, पचास आ गया। तो हमारा कौन सा ऑप्शन राइट आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हुआ, ठीक है। तो कुछ नहीं करना था कि संख्या का अठारह परसेंट, एक संख्या है उसका अठारह परसेंट, पचहत्तर के बारह परसेंट के बराबर है, तो पचहत्तर के बारह परसेंट, परसेंट से परसेंट कैंसिल आउट हो गया, तो एक्स कितना आ गया, पचहत्तर इंटू बारह बटा अठारह, सॉल्व कर दीजिए तो हमारा आंसर कितना आ गया, पचास आंसर आ गया। दोस्तों ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, ये नहीं क्वेश्चन ये पूछा नहीं जा चुका है, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है, आरआरबी GROUP D में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव इस प्रकार है, एक परीक्षा में चौंतीस परसेंट प्रतियोगी गणित में तथा बयालीस परसेंट प्रतियोगी अंग्रेजी में असफल होते हैं। यदि बीस परसेंट प्रतियोगी दोनों विषयों में असफल हुए हैं तो कितने प्रतिशत प्रतियोगी दोनों विषय में सफल हुए हैं, ये हम लोग निकालना है। दोस्तों जब भी इस तरह क्वेश्चन दिखे तो आपको वेन डायग्राम मेथड से सॉल्व कर लेना है, ठीक है। तो वेन डायग्राम मेथड से हम लोग सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले ये हम लोग जो math का हुआ गोला और बीच में दोनों का दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है कि बीस परसेंट दोनों विषय में फेल होते हैं और ये इंग्लिश का है। तो math में कितना परसेंट फेल होते हैं, चौंतीस परसेंट और बयालीस परसेंट अंग्रेजी में फेल होते हैं और बीस परसेंट दोनों में फेल होते हैं। तो ये जो बीच वाला है ये बीस परसेंट हुआ, तो math कितना हो जाएगा हमारा, तो math चौंतीस परसेंट है, तो ये तो बीस हो गया, तो math चौंतीस करना है यानी यहाँ पे चौदह हो जाएगा। और इंग्लिश कितना है, तो इंग्लिश बयालीस है, ये बीस हो गया तो यहाँ कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा, बाईस परसेंट और चौदह परसेंट। उसके बाद आपको क्या कर लेना है, तीनों को ऐड कर लेना है, math फिर ये वनली math, ये जो पोर्शन हुआ ये वनली math, ये वनली इंग्लिश और ये जो बीच में यानी math और इंग्लिश में फेल हो रहे हैं दोनों में बीस परसेंट। और टोटल फेल कितना हो रहे हैं, तो चौदह परसेंट प्लस में बीस परसेंट प्लस में बाईस परसेंट, ठीक है। तो जोड़ लेते हैं तो कितना हो जाएगा हमारा, तो बीस प्लस बाईस कितना हो जाएगा, बयालीस, और बयालीस प्लस चौदह छप्पन परसेंट, यानी छप्पन परसेंट दोस्तों क्या हो रहा है, टोटल फेल, टोटल फेल यानी छप्पन परसेंट टोटल फेल हो रहा है। अब क्या करना है, क्या निकालना है हमें, हमें निकालना है कि दोनों विषयों में सफल हो, होने वाले कितने परसेंट विद्यार्थी हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सौ में से आप घटा दीजिए छप्पन परसेंट को, तो कितना आ जाएगा हमारा, चवालीस परसेंट आ जाएगा ना। तो चवालीस परसेंट हमारा आंसर हुआ। यानी दोनों विषयों में पास होने वाले कितने परसेंट विद्यार्थी हैं, तो चौवालीस परसेंट विद्यार्थी हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हुआ। देखिए समझ लीजिए, math चौदह परसेंट, math और इंग्लिश मिला के बीस परसेंट, ये क्या है, कॉमन पार्ट है, यानी math वाले बच्चे भी और इंग्लिश वाले बच्चे भी बीस परसेंट हैं, फेल हो रहे हैं, और केवल इंग्लिश बाईस परसेंट, दोनों को तीनों को जोड़ दिए छप्पन परसेंट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, सौ में से घटा देना है, तो चवालीस परसेंट दोनों विषयों में सफल होने वाले विद्यार्थी हैं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन नंबर फाइव समझ में आ गया होगा दोस्तों, काफ़ी इजी तरीके से बताया है, तो video को स्किप मत करना दोस्तों, पूरा दस क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं, दस के दस इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है, तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स करने जा रहे हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाने पूछा जा चुका है। तो लिखा हुआ है, एक जिले में चौंसठ हज़ार निवासी हैं, यदि जनसंख्या वृद्धि दर two whole one by two percent वार्षिक हो तो तीन वर्ष के अंत में जिले में कितने निवासी होंगे, ये हमें निकालना है दोस्तों। तो कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, सबसे पहले two whole one by two percent कितना होता है हमारा, तो पाँच बटा दो सौ होता है। Two whole one by two percent कितना होता है, पाँच बटा दो सौ। कहने का अर्थ क्या है कि दो सौ निवासी हैं और हर वर्ष कितना निवासी बढ़ जाता है, तो पाँच निवासी बढ़ जाता है। तो हम लोग इस तरह से निकालेंगे, first year, second year, third year. पहला साल 200 आदमी, तो कितना बढ़ रहे हैं, दो पाँच बढ़ रहे हैं, दो सौ पाँच हो गए। फिर दूसरा साल 200 आदमी कितना बढ़ रहे हैं, तो पाँच बढ़ रहे हैं, दो सौ पाँच हो गए। फिर तीसरा साल 200 है, फिर बढ़ के कितना हो गया, दो सौ पाँच हो गए। अब पाँच से काट भी सकते हैं आप, तो पाँच चौको बीस, चालीस, ये इकतालीस हो गया। फिर पाँच चौको बीस, चालीस, ये कितना हो गया, इकतालीस हो गया। फिर चालीस, फिर इकतालीस। तो हम लोग देख रहे हैं कि चालीस चालीस चालीस, फिर क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो ये हमारा सोलह सौ यूनिट आ जाएगा। और सोलह सौ यूनिट आ गया, कितना आ गया, चार चौको सोलह, सोलह चौको चौंसठ, यानी चौंसठ यूनिट आ गया दोस्तों। कितना आ गया हमारा, तो चौंसठ यूनिट आ गया। ठीक है, और ये हम लोग हमारा कितना आ जाएगा, तो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा six eight nine two one unit, unit है। अब हम लोग देख रहे हैं कि चौंसठ हज़ार हमारा आ गया, इतना निवासी थे तीन साल में, तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ भी चौंसठ हज़ार निवासी हैं। यानी दोस्तों अब आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ भी चौंसठ हज़ार था, यहाँ भी चौंसठ हज़ार है, तो आप डायरेक्ट मार सकते हैं कि हमारा तीन साल बाद कितना हो जाएगा, अड़सठ हज़ार नौ सौ इक्यासी आदमी हमारा जनसंख्या हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी। ये हमारा यूनिट में है, क्या निकला हमारा यूनिट में निकला, इससे कंपेयर किए कि चौंसठ हज़ार यूनिट बराबर चौंसठ हज़ार निवासी, तो एक यूनिट बराबर एक निवासी हो गया, तो इतना यूनिट बराबर क्या हो जाएगा, तो यही हमारा नंबर हो जाएगा, तो अड़सठ हज़ार नौ सौ इक्यासी हमारा आंसर हो गया। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी। तो आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं।
दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन करने जा रहे हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन इस प्रकार है, यदि किसी भिन्न का अंश 20% बढ़ा दिया जाए तथा हर 5% घटा दिया जाए तो भिन्न पाँच बटा दो हो जाती है। वास्तविक भिन्न क्या है ये निकालना है। तो दोस्तों इस तरह क्वेश्चन जब भी दिखे तो आपको कुछ नहीं करना, जो भिन्न दिया रहे वो लिख लीजिए। तो कितना दिया हुआ है, पाँच बटा दो दिया हुआ है, तो पाँच बटा दो लिख लीजिए, ठीक है। अब आपको करना क्या है ये बात समझ लीजिए। देखिए अंश क्या में कर रहा है, अंश को 20% बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। तो अंश को 20% बढ़ा दिया जाता है और हर को 5% घटा दिया जाता है। तो आपको जस्ट उल्टा करना है, 20% बढ़ा दिया जाता है तो आपको यहाँ पे हर में क्या करना होगा, 20% बढ़ा देना होगा और अंश में क्या करना होगा, 5% घटा देना होगा, यानी 95 हो गया। देखिए अंश 20% बढ़ा रहे हैं तो हर हर में लिख दिए 120, ठीक है। उल्टा करना है आपको, हर 5% घटा दे रहे हैं तो अंश में लिख दिए 5 घटा के पंचानवे। अब काट दीजिए तो कितना हो जाएगा हमारा, 5 से काटिए तो ये हमारा 19 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा, यानी पंचानवे बटा में 48, ठीक है। यानी कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। ये हम लोग डायरेक्ट करने के लिए किए, नहीं तो आप क्या करते, अगर हम लोग लॉन्ग मेथड से चलते तो क्या करते हम लोग, एक्स बटा वाई लेते, फिर क्या करते, 120 बढ़ा रहे हैं, फिर पंचानवे घटा रहे हैं, बराबर कितना होता, पाँच बटा दो होता। ये पंचानवे इधर जाके मल्टीप्लाई होता और ये 120 इधर जाके मल्टीप्लाई होता। तो हम लोग डायरेक्ट कर लिए तो हमारा आंसर कितना आ गया, पंचानवे बटा forty eight, option number C, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपको समझ में आ गया होगा। ये दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, पूछा जाने वाला, बहुत बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर एट इस प्रकार है, दो संख्याओं का अंतर उनके योग का पंद्रह परसेंट है तो बड़ी संख्या तथा छोटी संख्या का अनुपात ज्ञात करें। दोस्तों काफ़ी आसान है, किस प्रकार इसको सॉल्व करना आइए देखते हैं। तो मान लीजिए कि बड़ी संख्या हमारा x है, छोटी संख्या y है। अब क्वेश्चन जिस प्रकार बोल रहा है उस प्रकार हम लोग लिख देंगे। दो संख्याओं का अंतर तो x minus Y बराबर उनके योग का कितना है, पंद्रह परसेंट है। तो x plus Y पंद्रह परसेंट हम लोग जानते हैं क्या होता है, तो तीन बटा बीस होता है। अब हम लोग क्या करेंगे, तो x minus Y बटा x plus Y बराबर कितना हो जाएगा हमारा, तीन बटा बीस हो जाएगा। तो जब भी इस तरह का इक्वेशन आपको नज़र आए तो बड़ी संख्या कैसे निकलेगा x, तो आपको कुछ नहीं करना है, दोनों को तीन और बीस को ऐड कर लीजिए तो कितना हो जाएगा तेईस, और बटा दो में दो कर लीजिए, ठीक है। और y का निकालना है छोटी संख्या, तो क्या कीजिए, इन दोनों संख्या को का डिफरेंस ले लीजिए। तो बीस और तीन का डिफरेंस कितना होगा हमारा, तो बीस और तीन का डिफरेंस कितना होगा, सत्रह होगा, उसको भी टू से डिवाइड कर दीजिए तो सत्रह बटा दो। अब हमारा आ गया डिफरेंस, तो x ratio y कितना हो जाएगा हमारा, तेईस बटा में दो रेशियो में सत्रह बटा में दो, दो से दो कैंसिल आउट हो गया, तो आंसर कितना आ गया तेईस रेशियो सत्रह, यानी कौन सा ऑप्शन है दोस्तों, तो ऑप्शन हमारा ए राइट है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। जब भी इस तरह का पैटर्न दिखे तो आप किस तरह से इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन कर रहे हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन इस प्रकार है, जीरो पॉइंट जीरो वन का कितना, zero point zero one is what percent of zero point one, यानी जीरो पॉइंट वन का कितना प्रतिशत जीरो पॉइंट जीरो वन है। तो आपको कुछ नहीं करना है, जैसा क्वेश्चन में बोल रहा है उस प्रकार लिख दीजिए। तो जीरो पॉइंट जीरो वन, तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, जीरो पॉइंट जीरो वन, तो हम लोग जीरो पॉइंट जीरो वन लिख दिए। कितना प्रतिशत है किसका, जीरो पॉइंट वन का, इंटू में हंड्रेड, ठीक है। तो जीरो पॉइंट जीरो वन को हम लिख सकते हैं वन बटा सौ बटा में जीरो पॉइंट वन गुने में हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल आउट हो गया। अब ये कितना हो गया हमारा one divide by zero point one, A divide by A बटा बी इस फॉर्मेट में बन गया। तो हम लोग कैसे करते हैं, तो A into B by A करते हैं। उसी प्रकार से हम लोग इसको भी सॉल्व कर लेंगे। ये जीरो पॉइंट वन है यानी वन बटा दस, तो दस ऊपर चल जाएगा, तो वन डिवाइड बाय कितना हो जाएगा हमारा वन बाई टेन, तो हम लोग वन इंटू टेन आ जाएगा, यानी हम आंसर कितना आ गया दोस्तों दस, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हुआ। तो इसमें समझने वाली बात क्या थी कि जब भी इस तरह का दिखे, दिखे आपको कि zero point zero one is what percent of zero point one, zero point zero one कितना परसेंट है किसका, जीरो पॉइंट वन का, जीरो पॉइंट जीरो वन बटा जीरो पॉइंट वन कर दिए इंटू हंड्रेड कर दिए, आपको आपको सॉल्व कर लेना है। तो आंसर कितना आया, दस परसेंट आंसर आया। दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो आइए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं, जो लास्ट क्वेश्चन हमारा इस सेशन का। दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टेन इस प्रकार है, तीस परसेंट अल्कोहल वाले एक मिश्रण को पचास परसेंट अल्कोहल वाले एक मिश्रण में किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि प्राप्त मिश्रण पैंतालीस परसेंट अल्कोहल हो, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस टाइप का क्वेश्चन हम एलिगेशन मेथड से सॉल्व करते हैं। यानी पहले कितना परसेंट अल्कोहल था, तीस परसेंट अल्कोहल था, फिर हम लोग पचास परसेंट अल्कोहल वाले मिश्रण से मिला देते हैं तो खोज कितना जाता है, पैंतालीस परसेंट हो जाता है अल्कोहल। तो कितना रेशो मिलाया गया ये हमें निकालना है, ठीक है। तो काफ़ी ईजी है, करना कैसे है, तो पहले में तीस परसेंट था, फिर मिलाए हम लोग पचास परसेंट अल्कोहल वाले से, और ओवरऑल कितना परसेंट बन गया, पैंतालीस परसेंट बन गया। तो हम लोग एलिगेशन मेथड लगा देंगे, तो कितना हमारा आ जाएगा, बड़ा में से छोटा घटाना है, पैंतालीस में से तीस, तो कितना हो जाएगा हमारा पंद्रह, पचास में से पैंतालीस कितना हो जाएगा हमारा पाँच। फिर हम लोग रेशो ले लेंगे, तो कितना रेशो आ गया हमारा, वन रेशियो तीन आ गया, यानी इसी रेशो में हम लोग मिलाएंगे। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी है। दोस्तों आज का सेशन हमारा इतना ही था, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि समझ में आया होगा आज का हमारा सेशन Percentage का। जो भी हम लोग क्वेश्चन किए हैं ये हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है बहुत सारे एग्जाम में, आरआरबी से, SSC में, NTPC में, CGL में। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो हमारे चैनल maths se dosti को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में। तो मिलते हैं एक नए सेशन में, एक नए video, एक नए टॉपिक में। दोस्तों thanks for watching, ठीक है।